Hello friends, welcome back to style with us. आज मैं आपको बताऊंगी ब्लाउज का बहुत ही ब्यूटीफुल सा Neck design, जिसे आप किसी भी प्लेन कुर्ती में भी बना सकते हो। तो नेक बनाने के लिए मैंने इस तरह से पेस्टिंग बुकरम लिया है। अब हम फोल्डिंग साइड से अपनी नेक की चौड़ाई का निशान लगाएंगे। तो इसमें मैं नेक की चौड़ाई लूंगी 4.5 इंच और डीप में इसका लूंगी 5.5 इंच। अब हम इसमें बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से बॉक्स ड्रॉ करने के बाद अब हम इसमें राउंड शेप देंगे। इस तरह से ये हमारी फोल्डिंग साइड है। अब हम इस राउंड की मदद से इसमें डिज़ाइन डालेंगे। आप चाहो तो ये सर्कल बड़ा या इससे छोटा भी ले सकते हो। अब हम फोल्डिंग साइड से इस सर्कल को हाफ रखेंगे ताकि जब हम इस बुकरम को खोलें तो ये फुल आ जाए। इस तरह से। इस तरह से अब हम सर्कल को इस तरह रखते हुए ऊपर तक इसे कंप्लीट कर लेंगे। इस तरह से। तो इस तरह से हमने ऊपर की साइड से 1 इंच छोड़ लिया है क्योंकि हम इसके शोल्डर ज्वाइंट करेंगे। अब हम बाहर की साइड से थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए इस नेक की कटिंग कर लेंगे। इस तरह से नीचे से कटिंग करने के बाद अब हम सेम इसी तरह से पूरे डिज़ाइन की कटिंग करेंगे।
कुछ इस तरह से। तो इस तरह से हमने अपने नेक की कटिंग कर ली है। अब हम इस नेक को कपड़े की उल्टी साइड पेस्ट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने अपने नेक को कपड़े की उल्टी साइड पेस्ट कर लिया है और साइड में इस तरह से थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए इसमें कट लगा दिए हैं। अब हम इस कपड़े को इस तरह फोल्ड करते हुए पूरे नेक में सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से कपड़े को फोल्ड करते हुए हमने पूरे नेक में सिलाई लगा लिया है। अब हम इस नेक को ब्लाउज की सीधी साइड ज्वाइंट करेंगे। तो ये मेरी ब्लाउज की सीधी साइड है और इस तरह से हमने इसका सेंटर पॉइंट निकाल लिया है और सेम इसी तरह से हमने नेक का भी सेंटर पॉइंट निकाल लिया है। दोनों को इस तरह सेंटर से मिलाते हुए इस तरह से बुकरम के बगल बगल में सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए इसी तरह से इसमें सिलाई लगा लेते हैं। अब हम इस तरह से बुकरम के बगल बगल में सिलाई लगा लेंगे।
तो इस तरह से हमने बुकरम के बगल बगल में इसमें सिलाई लगा ली है। अब हम अंदर से थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए इस कपड़े की कटिंग कर लेंगे। इस तरह से, और सिलाई से दूर इसमें कट लगा देंगे ताकि आसानी से फोल्ड हो जाए। तो इस तरह से हमने सिलाई से दूर इसमें कट लगा दिए हैं। अब हम इस नेक को फोल्ड करते हुए इसमें अच्छे से आयरन कर लेंगे। इस तरह से, और इस तरह बिठाते हुए नेक में अच्छे से आयरन कर लेंगे। तो इस तरह से नेक में आयरन करने के बाद हमारा ये Neckdesign कंप्लीट हो गया है। अब हम अंदर की तरफ इसमें तुरपाई करके इसे पूरा कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।